इकहत्तर के महासमर का अंजाम बहुत अनूठा था। हिंद के शूरवीरों के साहस से पाकिस्तान टूटा था। दास्तान इकहत्तर पर हर हिंदुस्तानी को गर्व है। इकहत्तर क्या ये विजय पर्व है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ सुमैरा खान। 1971 में 16 दिसंबर का वो दिन था जब पाकिस्तान शर्मसार हुआ था। ये वो दिन है जिसे पाकिस्तान कभी याद नहीं रखना चाहता है, लेकिन कभी भुला भी नहीं सकता है। तेरह दिनों की वो जंग, वो युद्ध जिसमें भारत के शूरवीरों ने पाकिस्तान के गुरूर को चकनाचूर कर दिया। किस तरह से ढाका में सरेंडर किया पाकिस्तान की सेना ने और जन्म हुआ एक नए देश का, बांग्लादेश। लेकिन भारत के साहसी वीरों ने जो विजय गाथा वहां लिखी उसे हमेशा हमेशा याद रखा जाएगा। वो इतिहास में दर्ज हो चुकी है। और ऐसी शौर्य गाथा वहां से जन्मी जिसने भारत माता के माथे पर विजय का तिलक लगा दिया। आज उसी के बारे में हम बात करेंगे दास्तान इकहत्तर में। हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं, वो तमाम बड़ी हस्तियां मौजूद हैं जिन्होंने खुद इस दास्तान इकहत्तर में इकहत्तर के महासमर को देखा था, जिया था। सबसे पहले जीडी बख्शी जी, मैं आपसे ही जानना चाहूँगी सर, आप उस समय कहाँ थे, आपकी क्या यादें हैं, क्योंकि आपकी नज़र से हम देखना चाहते हैं इकहत्तर को।
देखिए, हमारा जो बैच है, and I have the dubious distinction of speaking for two batches, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमको अक्टूबर में आईएमए के अंदर इकट्ठा किया एडजुटेंट साहब ने और बोला, साहब आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, आपका बैच आपको एक महीना पहले कमीशन कर दिया जाएगा, ठीक है। और हम लोग बड़े खुश हुए, बड़ी तालियां बजी। तो उन्होंने धीरे से जो असिस्टेंट एडजुटेंट था उसको बोला कि ये बेचारे जानते नहीं इनका क्या हश्र होगा। कहते हैं जब तक ये पलटन ज्वाइन करेंगे पलटन लड़ाई में होगी, ना जवानों को इनका नाम पता होगा ना ये जवानों के नाम जानते होंगे। हॉट ब्लड है, सबसे पहले आगे जाएंगे, सबसे ज़्यादा नुकसान इस बैच का होगा। और बिल्कुल सही वाक्य थे उनके। मुझे याद है हम नवंबर के आखिर में जब सिलीगुड़ी रेलवे स्टेशन उतरे, भरा हुआ था सिपाहियों से, स्टील हेलमेट्स, संगीने, विंटर लिम्पिड सनशाइन में चमक रही। हम एक दूसरे से गले मिले कि शायद लास्ट टाइम मिले, इसके बाद मिले ना मिले। तो हमारे जो जवान आए थे वो बोले, साहब जल्दी करो जल्दी करो, ये पहले अपनी स्टैंड पकड़ लो और अपनी स्टील हेलमेट ले लो साहब, पलटन तो अंदर है। तो ये मैं बताना चाहता हूँ कि हमारी सर्विस की पहली रात जो थर्टी नाइन्थ कोर्स वो युद्ध में था, हमारे कई साथी शहीद हुए, एम पी एस चौधरी और मोहन, कितने हमारे साथी आज हमारे साथ नहीं हैं। शेखर जो बड़ा क्रॉस कंट्री रनर था, उसकी तो टांग माइन पर उड़ गई। एक जो अच्छा था उसके हाथ गए, नानावती को बुरी तरह से गोलियां छाती में लगी ले, और उनके घर पेंशन पहले पहुंच गई साहब, और उनकी तनख्वाह नहीं आई, पेंशन पहुंची उनकी। ये डूबियस डिस्टिंक्शन है। और ये भी हमें बड़ा फख्र है, ठीक है साहब हमने नुकसान उठाया, लेकिन आज हमारे बड़े जर्नैल हैं, ये तीनों यहाँ जर्नैल खड़े, ठीक है, जो हम लोग बैच वाले हैं। और मुझे बड़ा फख्र है खासकर 38 बॉर्न टू बैटल कोर्स का कि हमारा एक जो था कोर्समेट अरुण खेत्रपाल, 21 वर्ष की आयु पे परमवीर चक्र उसने लिया, 5 टैंक उसने डिस्ट्रॉय किए। ठीक है साहब, मैं ज़्यादा उसके बारे में बोलना चाहूँगा, ठीक है। वो वायोस कोर्स नहीं किया था, कमांडेंट उनकी रेजिमेंट ने बोल दिया बेटा तुम नहीं जाओगे, तेरे को तो ड्राइविंग नहीं आती टैंक, तेरे को वायु कोर्स नहीं किया, कैसे मैं तेरे को लड़ाई में ले जा सकता हूँ। जाके उनकी कैरवान के बाहर खड़ा हो गया, कहते हैं वो ध्यान करते थे जनरल हनूत सिंह, उस वक्त कर्नल हनूत सिंह, तो जब वो ध्यान से उठे तो हाँ बोले साहब वो आपसे मिलने आए हैं लेफ्टिनेंट साहब। बोले क्या बात है बेटा? बोले sir you don't trust me. बेटा but you haven't. He said sir मैं कैसे मुंह दिखाऊंगा पलटन में अगर आप मुझे लड़ाई में नहीं ले जाएंगे। वो साहब वो उनको ले गए और इसने शहादत कबूल करी, 5 दुश्मन के टैंक डिस्ट्रॉय किए। सबसे बड़ा हमला जो सेक्टर का था यहाँ आया, इस रेजिमेंट ने 58 टैंक डिस्ट्रॉय कर दिए दुश्मन के। और जहां ये था अरुण खेत्रपाल, 2 टैंक और थे, दोनों टैंकों को आग लग गई। ये अकेला टैंक था वहां पे, इसने 3 उड़ाए, फिर इसके टैंक पे गोला लगा, भारी माथे से खून गिरना शुरू हुआ, देख नहीं ठीक पा रहा था, खून पहुंच के इसको स्कूल की मोटो याद आई, never give in, Lawrence school Sanawar उसके बाहर लिखा हुआ है, नेवर गिव इन। माथा अपना आंख से खून पहुंचा, फिर फायर किया, चौथा टैंक उड़ाया। जब तक वो जो आखिरी टैंक दुश्मन के स्क्वाड्रन का बचा था, दैट ब्रिगेडियर साहब नेम I tell you, वो आखिरी टैंक वो वहां बचा था तो 50 गज पे दोनों थे, खून के रिसाव के मारे ठीक से देख नहीं पा रहा था, फिर भी फायर किया। एक पांचवा टैंक इसने बर्बाद किया, लेकिन वहां से जो स्क्वाड्रन कमांडर के टैंक ने गोला चलाया, सीधा लगा इसके टैंक के ऊपर और ये वहीं पे शहीद हो गया। 21 वर्ष की आयु पे परमवीर चक्र, आई डोंट थिंक. और इस बैच के तो एक परमवीर चक्र और एक अशोक चक्र, बताइए और कोई कोर्स है जो ये कह सकता है? हम 71 के बैच वाले हैं हम तीनों यहाँ पे। Thank you very much.
और जी हाँ, और यही वो युवा थे और यही वो, वो ये इच्छा शक्ति थी कि हमें हर हाल में वो जीत हासिल करनी है, हमें हर हाल में लड़ते रहना है। उस, उस अर्जुन की तरह बस नज़र अपने उस लक्ष्य पर ही थी। आपकी सर क्या यादें हैं 1971 को लेकर और कैसे आप उस दिन को याद करते हैं?
आज हम सैनिकों के धर्म स्थान पर खड़े हैं, नेशनल War Memorial पर। इसमें उन तीन हज़ार शहीदों के नाम भी पत्थरों पर लिखे हुए हैं जो 1971 की लड़ाई में शहीद हुए थे। मैं आपको अपना अनुभव दो किस्म से बताता हूँ, पहला ट्रेंच लेवल से और फिर स्ट्रेटेजिक लेवल से। मेरी साढ़े नौ साल की सर्विस थी जब 1971 की लड़ाई शुरू हुई। नवंबर 1971 में हम लोग अगरतला में आ गए। मेरी कंपनी एयरपोर्ट पर डिप्लॉयड थी। वहाँ का जो रनवे था वो पुराना था, जबकि बॉर्डर नहीं होता था पाकिस्तान का, वो बॉर्डर के वर्टिकल था, वो अभी इस्तेमाल में नहीं था। लेकिन डर था कि रात को पाकिस्तान की रेडिंग फोर्स उस पर आके लैंड कर सकती है और हमला कर सकती है, तो मेरी कंपनी उसको गार्ड कर रही थी। तीन दिसंबर की रात साढ़े नौ बजे मुझे हुक्म मिला कि सामने घना जंगल था, फायरिंग वायरिंग होती रहती थी, कि उसके पार दुश्मन की पोजीशन आप उस पर कब्जा करें। हमारे पास कोई इंटेलिजेंस नहीं थी, तो हमने, मेरी कंपनी आमतौर पर जब हमला करते हैं तो हमलावर की नफरी डिफेंडर से, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का फार्मूला था कि थ्री टू वन होनी चाहिए। अब तो वेपन इतने बढ़ गए हैं कि और भी ज़्यादा है, लेकिन मेरी कंपनी ने एक कंपनी को अटैक किया जो हमें उस वक्त मालूम भी नहीं था। उस घमासान युद्ध में मेरे दस साथी शहीद हुए, जिसमें एक कैप्टन साहब भी थे, और ग्यारह घायल हुए। एक सौ बीस की नफरी में से आप देखें अगर इक्कीस घायल हुए तो कितनी भारी कैजुअल्टी थी। उसके बाद चार तारीख को एडवांस शुरू हो गया आगे, लेकिन जो मुबारकबाद का सिग्नल डिव कमांडर से आया तो हमें पता लगा कि ये डिवीजन के लेवल पर फेंट अटैक था। एक टैक्टिकल टर्म है कि जब आपने मेन अटैक दुश्मन पे करना है तो आप ऐसा फेंट अटैक करें कि दुश्मन कंफ्यूज हो जाए कि अटैक आएगा किधर से। लेकिन उस फिरोसिटी की वजह से दुश्मन रात को वहाँ से निकल गया। हमारे लिए तो अटैक था, हमें तो किसी ने बताया भी नहीं था कि फेंट है, तो अटैक अटैक था। उसके बाद हम एडवांस किया, सिर्फ रेलवे लाइन के साथ साथ आप चल सकते थे, दोनों तरफ पानी भरा हुआ था और लड़ाइयाँ लड़ चलती गई। पहले ब्राह्मणवाड़िया में, फिर एक पुबैल जगह थी नदी के पार, फिर एक टूंगी जगह थी। सोलह तारीख के शाम को हम ढाका के आउटस्कर्ट पे पहुँचे तो हमें बताया गया क्योंकि फायरिंग चल रही है, सिविलियन अंदर आ रहे हैं, उसमें आप भी कैजुअल्टी हो सकते हैं, तो आप यहीं पर रुकें। तो हम रोड के बम्स, रोड ऊपर बनाई होती, बाकी दोनों तरफ धान के खेत थे, पानी था, तो उस बम्स के जो स्लोप था उस पर हम लोग सोए। वो पहली रात थी पिछले फोर्टनाइट में जबकि दुश्मन की शेलिंग का खतरा नहीं था।
ठंड थी, हमारे कंधे पर सिर्फ एक कंबल था, तो मैंने एक आर्टिलरी के लेफ्टिनेंट साहब थे डे, हमने दोनों ने दो कंबल इकट्ठे किए, दोनों इकट्ठे सोए। फिर भी थोड़ी देर में आँख खुलती थी, देखा डे साहब नीचे खिसक गए तो उनको खींच के ऊपर लाओ, वो भी यही करते थे। ये तो रही। फिर हम ढाका पहुंच गए। वो तो बड़ा अद्भुत एक जो जो भावना भावनाएं जो बांग्लादेशी की जब बन गया था 16 दिसंबर को, भारत ने बांग्लादेश को रिकग्नाइज किया था, वो सिर्फ देखते ही बनती है कि आप गाड़ी नहीं थी हमारे पास, सारे पुल तोड़े हुए थे, पाकिस्तान की कुछ गाड़ियां थी, ड्राइवर हमारे थे।
लम्हा रहा। जी।
तो आप सड़क पे खड़े हो जाओ, कोई कार आपको नज़र आए, आप हाथ उठाएं, वो कार रोक लेगा। आप आपकी वर्दी काफ़ी थी पहचान।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।